नमस्कार मित्रों, nai krishi darshan में आपका स्वागत है। और आज मैं पहुंच चुका हूं उत्तर प्रदेश के barabanki ज़िले में Maa Dairy Farm है और काफ़ी जो है फेमस dairy farm है और यहां पर काफ़ी जो है अच्छे जो है नस्ल के जो है बच-, बछिया तैयार की जाती है। और यहां की गाय लगभग जो है 35 से 40 लीटर दूध देने वाली है, कोई कोई गाय तो 45 से 46 लीटर दूध देने वाली है। तो कैसे इतने बड़े फार्म को मैनेज करते हैं, सारा कुछ हम आपको इस वीडियो में जानकारी देंगे। काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो है, इस वीडियो को कंटिन्यू देखिएगा और स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो बहुत सारी जानकारी आप मिस कर सकते हैं। और यह वीडियो अगर आपको पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि इस तरह की नई नई जानकारी आपको इस चैनल पर मिलता रहे।
तो आप देख सकते हैं Maa Dairy Farm Barabanki का यह बाहर का दृश्य है और काफ़ी विशाल फार्म है और बहुत दूर में फैला हुआ है। अब हम अंदर चलते हैं और फार्म के अंदर ही जो है सुपर नेपियर ग्रास लगाया गया है। आप देख सकते हैं घास लगाने का फ़ायदा होता है कि सालों भर गायों को हरा चारा मिलता रहे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं हरा चारा काट कर टीएमआर मशीन होता है, उसी में हरा चारा डाला जाता है और गाय को जो जो चीज़ डालना है इसी टीएमआर मशीन में डाल दिया जाता है और इसमें मिक्स करके गायों को चलाया जाता है। और जहाँ बड़ा-बड़ा फार्म होता है वहाँ पर टीएमआर मशीन का उपयोग किया जाता है और यहाँ पर टीएमआर मशीन के द्वारा गायों को चारा डाला जा रहा है। और यहाँ के जो पशुपालक हैं काफ़ी अनुभवी हैं, वो 18 से 20 लीटर दूध देने वाली गायों से इस फार्म की शुरुआत की थी और आज जो है उनके पास 45 से 46 लीटर दूध देने वाली गाय है और यह संभव हो पाया ब्रीडिंग के कारण। तो उनसे सारा कुछ हम जानकारी लेंगे, इसलिए आप इस वीडियो को कंटिन्यू देखिएगा। और यह अगर मेरा प्रयास अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और आप देख सकते हैं कई नस्ल की यहाँ पर बछिया है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी की बछिया है। फोगर चल रहा है क्योंकि दोपहर का समय है और यहाँ पर क्यूबिकल बनाया गया है। तो इससे क्या बेनिफिट होता है यहाँ के पशुपालक सुधीर जी से हम जानेंगे। और कुछ गाय जो है चारा अपना खा रही है और क्या खिलाया जाता है, कौन-कौन सा इसमें अनाज मिस मिश्रित किया गया है, सारा कुछ हम आपको इस वीडियो में आगे जानकारी देंगे। आप देख सकते हैं काफ़ी विशाल फार्म है। इस तरह के फार्म बहुत ही कम देखने को मिलता है। आप देख सकते हैं काफ़ी खूबसूरत गाय है और इन गायों का दूध जो है मिल्क पार्लर से निकाला जाता है। आप देख सकते हैं ये मिल्क पार्लर है जो बड़े-बड़े फार्म पे लगाया जाता है, जहाँ पर अधिक दूध देने वाली गाय है वहाँ पर मिल्क पार्लर लगाया जाता है। तो यहाँ पर कैसे काम किया जाता है, कैसे ये वर्क करता है, सारा कुछ आपको देखने को मिलेगा। आप देख सकते हैं। और शेड का हाइट भी काफ़ी अधिक है और ये फार्म का बाहर का दृश्य है, आप देख सकते हैं, काफ़ी खूबसूरत दृश्य है।
तो चलिए इस फार्म के जो ऑनर हैं सुधीर जी, उनसे हम बातचीत करते हैं कि कैसे इतने बड़े फार्म को जो है मैनेज करते हैं। नमस्कार सर, सबसे पहले आपका हमारे चैनल पर स्वागत है।
नमस्कार अरविंद जी।
आप अपना एक छोटा सा परिचय हमारे दर्शकों को दे दीजिए।
नमस्कार अरविंद जी, नमस्कार दोस्तों, मैं Sudhir Kumar हूँ, Maa Dairy Farm Barabanki उत्तर प्रदेश से।
जी।
और ये फार्म हमारा लगभग डेढ़ सौ गायों का फार्म है और इसमें लगभग हम लोगों ने 130 के आसपास हमारे पास हॉल्स्टीन फ्रीजन गायें हैं और बीस के आसपास बच्चे वगैरह मिला के गिर गायें हैं।
तो थोड़ा आप अपना स्टार्टिंग बता दीजिए सर कि कितने साल पहले आपने शुरू किया था और कितनी गायों से किया था और आज जो है इस मुकाम पर पहुंचे हैं।
जी, हम लोगों ने ये फार्म 2015 के लास्ट में शुरू किया था, 2016 ही समझ लें, दिसंबर में शुरू हुआ, 2016 से शुरू किया हुआ है इसको।
जी।
और उस समय हम लोग शुरू में 14 गाय लेके आए थे, फिर धीरे धीरे हम लोगों ने अपनी गाय कुछ असल में यहाँ कम कामधेनु योजना में 50 गायों का करना था हमें, तो उस, उसके तहत हमने धीरे धीरे करके 50 गाय ली।
जी।
उसके बाद हमने मेन ब्रीडिंग का काम शुरू किया और धीरे धीरे करके शुरू वाली 50 गाय हमने हटा दी और मेन उनके बच्चों पे मैं आ गया। और जिससे कि हमारी यील्ड वगैरह पहले के मुकाबले में बिल्कुल बदल गई। कहाँ पहले हम लोग 20 लीटर की गाय से शुरू कर रखा था हम लोगों ने, अब हम लोग बच्चे भी हमारे पहले बार में भी तीस तीस लीटर दूध देते हैं, जो कि काफ़ी खुशी की बात है।
जी जी।
अड़तीस लीटर तक दिया है हमारी एक पहले ब्यात की बच्चिया ने इस बार दूध।
जी। युवा सर dairy फार्म शुरू करना चाहता हो तो उनके लिए आप क्या सुझाव देंगे, कैसे वो स्टार्टिंग करे ताकि वो असफल ना हो?
देख देखिए अरविंद जी, आज के डेट में जैसा हम जानते हैं कि हमारा खान पान बहुत महंगा होता जा रहा है, तो हमारा जब भी कोई मित्र दो अपना डेयरी शुरू कर रहा है तो वो एक गाय, दो गाय, चार गाय जितनी भी रख रहा है, शुरू से प्लान करे हमें अपने दूध को रिटेल में महंगा बेचना कैसे है।
जी। जी।
क्योंकि अगर अपने दूध को ले आके तीस तीस बत्तीस बत्तीस रुपये में देने की कोशिश करेंगे तो ना ही फीडिंग हो पाएगी, ना ही ब्रीडिंग हो पाएगी, ना फार्म हो पाएगा, ना प्रॉफिट हो पाएगा। तो दूध के पैसे आने चाहिए। दूध के पैसे लोग अपने से देने को तैयार नहीं, तो हमें दूध के पैसे लाने पड़ेंगे, हमें शहर में ले जाकर रिटेल करना पड़ेगा और तभी हम उसका अपने जो हमने जो चीज़ पैदा की है उसकी कीमत तो हमें लेनी ही लेनी पड़ेगी, तभी हम उसके फ़ायदे नुकसान की बात कर पाएंगे।
जी जी। तो एक फार्म में सर लगभग कितने लीटर वाली गाय को रखना चाहिए?
देखें, इसके लिए मैं जिक्र करना चाहूँगा, शुरू करने के लिए कम से कम 25 लीटर के ऊपर की गाय से बात की जाए, क्योंकि बीस लीटर की गाय, 25 लीटर की गाय, 30 लीटर की गाय, 35 लीटर की गाय, आप ताजुब में रह जाएंगे।
जी।
35 लीटर की गाय हमें पच्चीस हज़ार रुपये महीने में दे सकती है और, और 15 लीटर की गाय हमें छः हज़ार रुपये नहीं दे सकती है।
जी जी।
तो ऐसा डिफरेंस हो सकता है। तो 15 लीटर की गाय, 20 लीटर की गाय रखने से और जब और खर्चे जोड़ेंगे तो वो पैसे भी हमारे नहीं बचेंगे अगर पाँच छः हज़ार रुपये गाय दे पा रही है तो।
जी जी।
हमें अनप्रोडक्टिव गाय बच्चे भी संभालने पड़ते हैं, तो छः हज़ार रुपये फ़ायदा दे पाने वाली गाय से पूरा फार्म नहीं चल पाएगा। गाय ऐसी होनी चाहिए जो बीस पच्चीस हज़ार रुपये खुद में दे और पूरे फार्म का खर्चा तभी संभालेगी और आपके लिए भी कुछ बचा के जाएगी।
जी।
तो मेरा आइडिया है शुरू करें पच्चीस प्लस से और धीरे धीरे अपने आप ही फिर तीस पैंतीस प्लस जो भी जा पा रहे हैं जाएँ।
किसान भाइयों, अगर आपका पशु समय पर नया ना आता हो, बार बार फिरता हो, कम दूध देता हो, आपको घबराने की जरूरत नहीं है। आप अपने पशु को रोजाना NUTRI DIET खिलाओ, समय पर नया भी होगा और ज़्यादा दूध भी देगा। NUTRI DIET को आप हर एक मेडिकल स्टोर से खरीद सकते हैं।
और हाँ, इसे आप ऑनलाइन भी अमेज़न और फ्लिपकार्ट से भी खरीद सकते हैं।
बहुत सारे dairy farm सर खुलते हैं लेकिन 99% फार्म जो है बंद हो जाते हैं सर साल डेढ़ साल के बाद, तो आप उसके पीछे क्या रीजन मानते हैं?
बिल्कुल। अब बिल्कुल अरविंद जी, देखें उसके लिए सबसे बड़ा मसला वही है कि जब जो हमने प्रोडक्ट रखा है वो इकोनॉमिकली वायबल ही नहीं है। मतलब जैसे हमने ऐसी ऐसी चीज़ से शुरू शुरुआत किया है जिसमें पैसे आ ही नहीं सकते।
जी।
पंद्रह लीटर की गाय, अठारह लीटर की गाय, वो शुरू में तो जब जब पूरा दूध दे रही तब तो काम चल जाएगा, लेकिन उसमें से कोई फिर बाद में छः हो गई, कोई दो हो गई, फिर किसी ने शुरू किया। अगर यील्ड ज़्यादा होती, पहला बात हमारे अच्छे यील्ड की गाय होनी चाहिए।
जी।
दूसरी बात हमारी है कि हमारा दूध महंगा बिकना चाहिए। तीसरी बात है कि शुरू में अगर प्रॉफिटेबिलिटी कम आ रही है तो आप ब्रीडिंग प्रोग्राम अपना शुरू करिए, अच्छे से ब्रीड करिए, अच्छे से सीमेन लगाइए और अच्छे से फीडिंग करके बच्चे तैयार करिए, जिससे कि अगली जनरेशन कम से कम तीन साल आगे बढ़ते बढ़ते आपके पास काया पलट हो जाए आपके फार्म की।
जी। जी।
तो बच्चे जैसे मेरे मेरे पास हुआ है, हमने देखा है आज से तीन साल पहले भी एक आध हमने आप आपके जैसे मित्र हैं उनके चैनल पे हमने बात की थी, कहाँ उस समय बीस लीटर गाय दूध देती थी, एक गाय अट्ठाईस देती थी, आज के डेट में पैंतालीस छियालीस लीटर तक गाय दूध दे रही हैं।
जी। जी।
तो वहाँ तक हमें पहुँचने के लिए आ, सारा प्रोसेस लेके चलना पड़ेगा। तो अगर हम अगर दूध महंगा नहीं बेच पाएंगे तो शुरू में फंसेंगे, गाय बाद में लाएँ, दूध बेचने का इंतजाम खोजना शुरू करें।
जी। और बहुत सारे लोग सर जो है शुरू करते हैं तो सोचते हैं कि स्टार्टिंग में ही इतना बड़ा जो है शेड से शुरुआत करें, और वही लोग असफल भी हो जाते हैं सर।
अब बिल्कुल बिल्कुल अरविंद जी, बहुत अच्छी बात आपने बहुत अच्छा जिक्र किया ये। आ, देखें मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि सेट के पीछे बहुत हम परेशान ना हो, बहुत ऊंचा सेट बनाने की प्लानिंग। देखिए ये बहुत ऊंचे सेट हैं क्योंकि ये बहुत बड़ा dairy farm था, इसकी लंबाई चौड़ाई ज़्यादा थी। अगर तो अगर ऊंचाई ज़्यादा नहीं रहेगी तो फिर सेट गाय उमस होती है गर्मियों में।
जी जी।
लेकिन अगर हमारी लंबाई चौड़ाई बहुत ज़्यादा नहीं है तो एवरेज ऊंचाई का सत्रह अठारह फीट का ऊंचा सेट रख ले और उस पर काम भर के पैसे लगावें, मेन पैसे उन गायों पे और उनकी फीडिंग पे लगावें, उनके रिटेल पे लगावें।
जी। जी।
केवल सेट ऊंचा करने से अपने आप प्रॉफिट नहीं बढ़ता है।
तो आप अपनी गायों को किस तरह का फीड देते हैं सर?
देखें अरविंद जी, हम लोगों के पास तो अपनी फार्म, अपनी फीड यूनिट है जिसमें हम अपना फीड खुद ही बनाते हैं और अलग-अलग एज ग्रुप के लिए अलग-अलग फीड बनाते हैं और वही इनको फीड करते हैं।
जी। जी।
और फीड के बारे में जिक्र करना चाहूँगा, फीड को बहुत महत्व दें हमारे फार्मर।
जी।
फीड ही वो चीज़ है जो कि उस ब्रीड जो आप शुरू अपने से पैदा करो या ख़रीद के लेके आओ, उसको चलाई चलाती है आपकी फीड जो है।
जी।
तो फीड पे ध्यान दें, फीड कैसे कर रहे हैं, किसी अच्छे कंपनी का फीड लें, अपने से चीज़ें इकट्ठा करें, अच्छे से फीड बनावें, जिससे कि गाय आपकी दूध आज दे रही है वो देती रहे। धीरे धीरे ढीली पड़ती जाएगी तो फ्यूचर नहीं आएगा। कुछ लोग इस इंतजार में रहते हैं तीन साल बीतेंगे तो डेयरी अपने आप अच्छी हो जाएगी।
जी।
आप अच्छी फीडिंग करते रहें, अच्छी ब्रीडिंग करते रहें, अच्छा दूध बेचते रहें, ओवरऑल लेके समय बिताएं, तभी तीन साल पाँच साल की बात होगी दोस्तों।
जी जी। आप जो है अपनी गायों को देख रहे हैं साइलेज भी जो है दिए हुए हैं सर, तो कितनी मात्रा में दिए हैं?
देखिए जी, तो, तो अरविंद जी देखें, साइलेज का मसला ये है कि अगर बड़ी गाय है तो पच्चीस तीस किलो साइलेज आराम से खाती है, अगर एवरेज साइज़ की गाय है तो पंद्रह बीस किलो साइलेज में चलेगी।
जी जी। जी।
साइलेज नहीं है हमारे पास पच्चीस तीस लीटर तक की गाय तो ग्रीन पाउडर से भी चल सकती है।
जी।
अगर अच्छा हरा चारा हम दे रहे हैं, अच्छा फीड दे रहे हैं।
जी।
हमारे कई मित्र हैं जो मेरी ही गाय ले गए हैं और जिनके पास साइलेज नहीं है तो वो खींच ले जा रहे हैं। वो ऐसे ऐसा कुछ नहीं, तीस लीटर तक तो मैं देख रहा हूँ कि वो पार कर सकते हैं बिना साइलेज के।
जी।
समस्या आती है तीस लीटर के ऊपर की अगर गाय आपकी हो रही है तो साइलेज का इंतजाम आपको करना पड़ेगा।
जी।
खुद बनाइए और या किसी मित्र कोई दे रहा हो उसे खरीदिए। यहाँ यूपी में बहुत से लोग हमारे शुरू हो गए हैं, आपके बिहार में भी बहुत से लोग साइलेज बना और बेच रहे हैं, तो उनकी मदद ली जा सकती है।
जी जी जी।
अब तो अब तो रास्ते खुल रहे हैं हमारे लिए।
तो क्या dairy farm चलाने के लिए सर हरा चारा ज़रूरी है? क्योंकि बहुत सारे 99% ऐसे फार्म है जहाँ पर सालों भर हरा चारा नहीं मिल जाता मिलता है और शहर में जो dairy farm है वहाँ पर तो बिल्कुल ही नहीं मिलता है।
देखें तो देखें अरविंद जी, इसके लिए कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि कुछ विटामिन वगैरह, खासकर विटामिन ए वगैरह जो हमको हरे चारे से मिलता है।
जी। जी।
हमने कई कई जगह, एक जगह ऐसा भी देखा है, बहुत करीबी मित्र को, वो बच्चे जो पैदा करते हैं वो विटामिन ए की कमी से अंधे टाइप के भी पैदा हो गए उनके।
जी। जी जी।
तो इस तरह के विटामिन कम पड़ते हैं, तो उस उस केस में हमको ध्यान करके वो विटामिन सप्लीमेंट करने पड़ेंगे, जिससे कि वो जो कमी आती है वो हम पूरी कर पाएँ।
जी जी।
और अगर किसी भी तरह से हो सके थोड़ा हरा चारा डालने का प्रयास करें, नहीं कर पा रहे हैं तो जो डिफिशियंसी खास करके विटामिन वगैरह की है उसको थोड़ा विटामिन डाल के पूरा करने का प्रयास करें।
जी।
और जो बेस्ट ये कर सकते हैं ये कर सकते हैं। अगर अपने पास हरा चारा मिल जाए तब तो अच्छा है, नहीं मिल जाए तो उसको विटामिन वगैरह दे लिया जाए, और क्या तरीका होगा।
अगर गाय प्रेग्नेंट रहती है सर तो उनको किस प्रकार का जो है फीड दिया जाए?
देखिए अरविंद जी, प्रेग्नेंट में दो तरह का मसला हो सकता है।
जी।
एक तो ये है कि प्रेग्नेंट में जैसे मान लें आपकी गाय चार पाँच छः महीने पहले ही ड्राई हो गई है, तो आप उस समय उसको ड्राई काउ फीड हम लोग देते हैं, तो जिससे कि वो अपना बिल्कुल ढंग से ड्राई चले और वो अपना शरीर अपना मैनेज रख मैनेज रखे।
जी जी। जी।
उसके बाद जब एक महीना बच जाता है डिलीवरी के, तो हम लोग उन गायों को एक महीने से पच्चीस दिन पहले ट्रांजिशन फीड पे ला के डाल देते हैं।
जी। जी।
ट्रांजिशन फीड उन गायों को तैयार करता है अपनी अगले डिलीवरी और उस समय आने वाले जो उसके ऊपर मेटाबॉलिक जो तनाव आता है उसको संभालने के लिए।
जी।
तो आ, वो ट्रांजिशन फीड हो गया। उसके बाद जब गाय बच्चा देती है तो फिर आप शुरू में या तो देखें आप नॉर्मल फीड खिला रहे हैं तो आपको कैल्शियम, एनाबोलाइट, एनर्जी एनर्जी बूस्टर वगैरह इस तरह की चीज़ें देने पड़ती हैं, या तो आप अच्छा फीड बना लीजिए फ्रेश काऊ वगैरह का, वो खिला लीजिए।
जी। सीमन के बारे में सर थोड़ा बता दीजिए, क्योंकि बहुत सा हमारे पशुपालक कंफ्यूजन में रहते हैं, तो कि कितने लीटर दूध देने वाली गायों पर एक अच्छे बुल का जो है सीमन लगाया जा सकता है सर?
देखें अरविंद जी, मैं सीमेन के बारे में ये कहना चाहूँगा, आपके पास जिस भी कंपनी का, वो ए बी एस हो, वर्ल्ड वाइड सायर हो, बैफ हो, या आ, अपने एन डी डी बी का एस ए जी का सीमेन हो, जो भी आसानी से उपलब्ध हो और अबव एवरेज हो, वो लगा लें।
जी। जी।
किसी एक बुल के चक्कर में परेशान होकर बहुत महंगे चक्कर में ना पड़ के, सबसे पहले, क्योंकि बहुत महंगा सीमेंट लेके आएंगे, गाय रिपीट हो गई, आपकी हिम्मत छूटती है।
जी जी।
उससे अच्छा है जो एवरेज रेट में अबव एवरेज सीमेंट मिल रहा हो उस पर हाथ रखें।
जी जी।
और उससे अच्छे बच्चे पैदा करें। धीरे धीरे आगे बढ़ने का है, बिल्कुल से तीन हज़ार पैंतीस सौ का सीमेंट लगाएँ, दो सीमेंट लगाया, गाय मिस कर गई, आपकी हिम्मत छूट जाएगी।
तो आप सीमन जो है कौन सा यूज़ करते हैं सर?
आ, हम लोग सबसे अच्छा सीमेंट जो यूज़ कर रहे हैं वर्ल्ड वाइड सायर, बैफ और कुछ हम लोग एबीएस वगैरह भी पहले की हमारी गायें हैं जो कि एबीएस के भी हैं और एस के जो डेनमार्क वाले सीमेंट हैं वो भी हम रिजर्व सीमेंट के रूप में यूज़ करते हैं और उसका उन्हीं का एक सौ अड़सठ नंबर बुल है, वो भी काफ़ी यूज़ किया है हमने।
जी। जी। जी जी।
जी।
तो आप सीमन रखते हैं या यहाँ के एआई वर्कर से दिलवाते हैं?
आ, नहीं नहीं बिल्कुल हमारे पास तीन तीन सीमेंट सिलेंडर हैं।
जी।
आ, हम लोगों ने काफ़ी बड़ा सीमेंट का स्टॉक रख रखा है अपने गिर और एच एफ इंक्लूडिंग भैंस वगैरह सब मिला के।
जी जी।
तो हमने हर तरह के सीमेंट, सस्ते महंगे, sex semen, non sex semen, conventional semen सब रखे हुए हैं अपने पास।
जी।
जी।
तो ये शेड का हाइट कितना होगा सर आपका?
आ, इसकी हाइट अरविंद जी है सेंटर में लगभग चौबीस फीट और किनारे है अट्ठारह फीट।
जी। लंबाई चौड़ाई सर?
लंबाई इसकी डेढ़ सौ फीट है, चौड़ाई इसकी अस्सी फीट के थोड़ा सा ऊपर है।
जी। और थोड़ा आप अपने गायों के बारे में थोड़ा थोड़ा थोड़ा
ये हमारा ये हमारा अर्ली मिल्किंग गाय, अर्ली मिल्किंग ब्लॉक है जो इस समय गर्मी में तीस लीटर के आसपास थोड़ा कुछ ऊपर गाय हैं, कुछ थोड़ा नीचे गाय हैं, तो थर्टी लीटर प्लस माइनस समझ सकते हैं इस ब्लॉक को।
जी। जी। जी।
इसमें जी
कौन से कौन सी बुल के हैं सर सीमन?
इसमें हर बुल के हैं, इसमें हर बुल की गायें हैं।
जी।
इसमें कोई बुल के हिसाब से सिलेक्शन सेग्रीगेशन नहीं होता है, अलग अलग नहीं करते हम, ये दूध के हिसाब से करते हैं हमें।
जी। जी। जी।
जो असल में जाड़ा था तो ये फोर्टी के आसपास पैंतीस के ऊपर थे ये, अब धीरे धीरे तीस के कुछ दो लीटर ऊपर दो लीटर नीचे टाइप के हैं, तो उसके हिसाब से फीडिंग चल रही है।
जी। जी।
ये नए मतलब तीन चार महीने के पहले भी आई हुई गायों का ब्लॉक है।
जी।
जी।
और ये यह गाय का सर कितना?
ये ये वर्ल्ड वाइड शायद डेफी की बच्चिया बच्चिया है पहले ब्यांत की हमारी।
जी। जी। फ़र्स्ट बार बच्चा दी है।
ये काफ़ी अच्छी पहली बार पहली बार पैंतीस पैंतीस लीटर इसने third thirty five litre first lactation में दूध दिया हुआ है इसने।
कितना इसका दूध है सर? जी। कितने महीने में कंसीव कर गई सर?
आ, इसका तो मुझे देखना पड़ेगा, लेकिन हमारे यहाँ नॉर्मली जो डिलीवरी है वो तेईस महीने से पच्चीस महीने के आसपास होती है गायों की।
जी।
कोई अगर थोड़ा एक दो बार रिपीट कर जाएगी तो वो आ, सवा दो साल हो सकती है।
जी।
नॉर्मली मान लें कि दो साल के आसपास हम लोग डिलीवरी लेना चाह रहे हैं, ले रहे हैं। तो अब जैसे देखें, अब जैसे ये गाय हम लोगों की है, इस तरह के जो पैंतीस लीटर पहले ब्यांत या जो पैंतालीस लीटर की हमारी गाय है, इन तरह की गायों से अब हम आशा कर सकते हैं कि जैसे वो अब अभी लगभग चार महीने हुए हैं, वो गाय पैंतालीस सौ छियालीस सौ लीटर दूध दे चुकी है, तो हम उससे आशा कर रहे हैं कि वो आठ हज़ार लीटर को पार करेगी।
जी जी। जी जी। आठ हज़ार लीटर पार कर जाएगी।
आठ हज़ार लीटर पार बिल्कुल पार करना चाहिए, आठ हज़ार लीटर। तो ऐसी गाय अगर फार्म, हमारे गाय पे फार्म पे भी धीरे धीरे ऐसी गाय आ रही है, ऐसा नहीं सारी गाय मेरे पास ऐसी ही हो गई हैं।
जी। जी।
हम लोग एक दो साल और प्रयास करेंगे तो धीरे धीरे ऐसे ही पशु फार्म पे होते जाएंगे।
जी।
तो फार्म के प्रॉफिटेबिलिटी जैसे हमेशा बात होती है कि, कि कितना कितना अर्निंग है, क्या है, लाखों कमाए करोड़ों कमाए, तो हम मैं उस लाखों करोड़ों कमाए वाले सवाल में नहीं पढ़ना चाहूँगा अरविंद जी।
जी जी, बिल्कुल बिल्कुल सर। जी जी।
मैं चाहूँगा कि जैसे देखें, जैसे एक गाय हो रही है वैसी और गाय हो जाए, जैसे सारा फार्म हो जाए, एक गाय पैंतालीस देती है वो इंपॉर्टेंट नहीं है, या एक पचपन देते इंपॉर्टेंट नहीं है, सबसे नीचे वाली गाय कितना दूध दे रही है, सबसे नीचे वाली पहले ब्यांत की बछिया भी जिस दिन हमारे फार्म पे सारी बछिया तीस लीटर के ऊपर हो जाए तो मैं समझ लूँगा कि अब आ गया है सही समय हमारा, और वो धीरे धीरे ही पहुँचेगा अरविंद जी, करते करते ही।
जी। जी। जी, बिल्कुल। जी। जी जी।
और ये जो सफ़ेद रंग की गाय है सर?
ये जो वाइट है ये एबीएस का चैम्पियन सीमेन है उसकी है और इसने सेकेंड लैक्टेशन में तीस लीटर के आसपास दूध अभी दे रही थी इस बारी।
जी। जी जी।
जी ये सुंदर गाय है काफ़ी। हाँ जी हाँ ये खूबसूरत गाय है।
जी, वही खूबसूरत लगी सर।
थोड़ा गर्मी आ रही है तो थोड़ा थोड़ा हल्का फुल्का डाउन पड़ रही है लेकिन गाय बहुत खूबसूरत है।
जी।
जी।
तो गर्मी में इन लोगों को कितना समय नहलाते हैं सर?
आ, इनको चार पाँच बार इनके ऊपर हम लोग पानी डालते हैं चार पाँच बार।
चार पाँच ऊपर। अब देख रहे हैं फोगर भी जब चल रहा है।
हाँ फॉगर भी फॉगर तो चलता ही रहता है उसके अलावा पाइप लगा के चार पाँच बार इनके ऊपर पानी भी डालते हैं हम लोग।
जी। जी। और जो चारा ये डालते हैं सर, ये मतलब हाथ से डाला जाए, मैनुअल डाला जाता है?
जी। ये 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 हमारे यहाँ तो टी एम आर फीडिंग है।
जी।
इसको सारा साइलेज हरा चारा भूसा और फ़ीड मिला के इनको डाल दिया जाता है फिर ये अपना खाते रहते हैं दिन भर धीरे धीरे इसी को।
जी। जी।
ये जहाँ खड़ी है ये फीडिंग एरिया मान लीजिए ये ये तेरह फीट की ये है तेरह फीट के बाद क्यूबिकल बना हुआ है उधर तो पंद्रह फीट लगता है क्यूबिकल एरिया में।
जी जी। जी। जी जी। तो क्यूबिकल बनाने का क्या बेनिफिट होता है सर?
फीडिंग एरिया तेरह फीट की चौड़ाई की है। क्यूबिकल बनाने का सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि इनको हम हम बालू की मिट्टी दे दे पाते हैं बैठने के लिए और क्यूबिकल के कारण वो गंदगी नहीं होती है गोबर पेशाब से वो गड्ढा सनता नहीं है साफ़ सूखा रहता है गाय आराम से बैठ पाती है हमारी।
जी जी। जी। और ये इसका चौड़ाई कितना होगा सर?
इसका चौड़ाई चौदह फीट के आसपास है लगभग ढाई ढाई फीट दोनों साइड चरनी में चला जाएगा और आपका दस फीट ग्यारह फीट के आसपास बीच में बच जाएगा।
जी। जी। तो अभी आपके पास सर दूध कितना निकल जा रहा है?
आ, हम लोग इस जाड़े में लगभग अभी हज़ार को पार कर गए थे लेकिन अब धीरे धीरे हम लोग नौ सौ के नीचे जा रहे हैं। नौ सौ के नीचे जाना शुरू हो गए हैं दूध कम हो रहा है धीरे धीरे।
900 के नीचे आ रहे हैं सर। तो एवरेज लगभग कितना मान लिया जाए?
एवरेज इस समय नहीं एवरेज ये गाय का या पूरे फार्म का कह रहे हैं?
ना पूरे फार्म का?
पूरे फार्म का लीटर आठ सौ अस्सी नब्बे लीटर के आसपास दूध हमारा है इस समय।
जी। एक समस्या होता है सर मार्केटिंग को लेकर के, तो आप अपना जो दूध है कैसे जो है सेल करते हैं?
जी। देखें मार्केटिंग ही सबसे बड़ा लॉन्ग टर्म में चैलेंज आता है।
जी।
आ, मैं तो ऐसे क्या समझता हूँ इसको कि जितना दूध बिक रहा हो उतना ही मैं पैदा करता हूँ।
जी।
मैं बहुत ज़ोर डालता हूँ दूध की मार्केटिंग पे।
जी।
हमने दो तीन तरीके निकाल रखे हैं। हमने शहर में दो एटीएम लगा रखे हैं दो मोबाइल वैन बना रखे हैं अपने और बॉटल करके बाइकों से भी मैं दूध भिजवाता हूँ।
जी। जी।
तो लगभग इस इस समय हम लोग आठ सौ साढ़े सवा आठ सौ लीटर के आसपास दूध लखनऊ शहर में रिटेल कर रहे हैं।
जी। किस रेट से बिक जाता है सर?
आ, हमारे एटीएम से बावन रुपये का रेट है। सॉरी अभी हमने दो रुपये अभी एक एक मई से बढ़ा लिया है तो हमारे एटीएम से अब चौवन रुपये का है और जो हमारा बॉटल्ड मिल्क जाता है वो सिक्सटी एट रुपीज़ का जाता है।
जी। जी।
और जो हमारा गिर का मिल्क है वो नाइन्टी फाइव रुपीज़ में हम लोग बॉटल में करके भेजते हैं।
तो आपके माइंड में कैसे आया सर कि इस तरह से जो है नया कुछ तरीका अपना करके दूध को सेल किया जाए?
देखिए अरविंद जी जैसे हम लोगों ने डेयरी शुरू की वैसे ही समझ में आ गया कि कि दूध जो है उस समय हम लोग भेजते थे दूध अपने यहाँ लोकल मंडी वगैरह में जो कलेक्शन सिस्टम है तो 2016 में 15 में हम लोगों को मिलते थे कभी बाईस रुपये कभी चौबीस रुपये तो समझ में आ गया था कि अब ना फीडिंग होगी ना ब्रीडिंग होगी ना फार्म होगा।
जी। जी जी। जी जी। जी।
तो गाय बढ़ाने का कोई मतलब नहीं था हमने मैं समझ गया कि दूध के रेट पहले लाने पड़ेंगे। तो हमने बहुत पापड़ बेले हैं धीरे धीरे शहर में आ, सारे मोड तरीके अपनाए हैं। पहले एटीएम खोला है मैं वहाँ शाम को खड़ा रहा हूँ लोगों को समझाया है धीरे धीरे करके बिकता कुछ नहीं है आपको बेचने का प्रयास करना है।
जी।
आप चीज़ों को लेके आओ और अपनी क्षमता से सामने खड़े होइए और बात करिए लोगों से और धीरे धीरे लोग जुड़ जाते हैं। जब जुड़ जाते हैं तो लेने लगते हैं। आज के रेट में हम लोग साढ़े आठ सौ पहुँच रहे हैं।
तो जितना दूध आप आगे बढ़ा पाएंगे, पैदा करना मेरे लिए बहुत आसान है अरविंद जी।
जी।
मैं हमने इस बार पैंतीस पैंतीस लीटर दूध देती गाय दूसरे अपने मित्रों को दी है, मैं उसमें से अगर पाँच गाय भी अपने पास रख लूँ तो मेरा डेढ़ सौ लीटर दूध तुरंत बढ़ जाएगा।
जी जी। जी जी। जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो मेन मसला है बिकना। मेरा अगर अगर आठ सौ के बदले बारह सौ बिक जाता तो मैं चार गाय अपने पास रोक लेता उसमें से।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल सर।
तो गाय आगे चल के दूध पैदा करना कोई बड़ी बात नहीं होती है। आ, मेन मसला होता है कितना बेच पा रहे हैं।
जी।
आप बेच लीजिए, फिर रख लीजिए अपने पास, बहुत मतलब प्रॉफिट का तो कोई मतलब ही नहीं है। आप चार गाय रख लीजिए, वो आपको तीस तीस हज़ार रुपये चार एक एक गाय देना शुरू कर देगी, तो आगे आपके खर्चे घटते जाते हैं।
जी।
आपके वही लड़के जाएंगे, वही दूध बेच के चले आएंगे और आप उन अगली चार गायों से हो सकता है लाखों रुपये आप बढ़ा लें अपने इनकम में।
जी जी जी।
तो वहाँ तक पहुँचने का मसला है घुमा फिरा के।
और कुछ हमारे नए पशुपालकों के लिए कर सर कुछ सुझाव देना चाहते हैं तो आप कृपया सुझाव दे दीजिए।
देखें, इसके लिए अरविंद जी मैं यही कहना चाहूँगा कि शौकिया बहुत हल्के मन से डेयरी ना शुरू की जाए।
जी।
डेयरी करनी हो तो पहले अपना माइंड बना लें कि जुट जुटना पड़ेगा और तीन तीन से पाँच साल तक मेहनत करनी पड़ेगी हमें।
जी। जी।
और जब हम वो करने को तैयार होंगे तो सारी चीज़ें पार हो जाएंगी, फिर फ़ायदा नुकसान सब आ जाएगा आगे चल के। और अगर हल्के मन से करेंगे तो आज के डेट में फीड कॉस्ट इतनी महंगी है कि वो डेयरियाँ पार नहीं होने वाली हैं। आप जो जो फेलियर रेट जो आप डाटा देते हैं कि पंचानवे परसेंट क्यों फेल होती है, हम उसमें शामिल हो जाएंगे।
जी जी।
अगर हमको पाँच परसेंट में शामिल होना है तो पाँच परसेंट की तरह काम करना पड़ेगा।
तो क्या स्टार्टिंग में ही जो है वर्कर के भरोसे फार्म जो जी।
देखिए, वर्क कोई मतलब ही नहीं है। जब आपके पास पाँच गाय है तो आप अपने वर्कर बनने को खुद तैयार रहिए।
जी जी।
पाँच गाय पर तो वर्कर कोई मतलब ही नहीं है। वर्कर की बारी तो पाँच गाय के बाद शुरू होनी चाहिए, है ना।
जी जी जी।
अगर आपके पास दस गाय के ऊपर हो रही है, दस गाय हो रही है तो वर्कर का अपना सहारा लीजिए, नहीं तो पाँच गाय में हम लोगों ने बहुत समय गाय पाली है अपने पिताजी के सरकारी बंगलों पर, हम लोगों ने अपने एक एक दो दो गायों पर की है।
जी जी।
तो वो वो प्रक्रिया होगी तभी गाड़ी आगे बढ़ती है।
तो इतनी गायों का जो मिल्क निकालना होता है सर, मैनुअल होता है या ऑटोमेटिक आपके पास?
इसमें तो हमारा मिल्किंग पार्लर लगा हुआ है, ज़्यादा गायों पर तो आपको मिल्किंग सिस्टम ऑटोमेटिक करना पड़ेगा।
जी। जी जी।
और आज के डेट में चार पांच गायों पर भी मैं तो सलाह दूंगा कि बकेट मिल्किंग सिस्टम ले लेना चाहिए, उससे मिल्किंग आसान हो जाती है।
जी।
कम से कम पाँच गाय हो तो आप एक मशीन ले आइए, बकेट वाली मिल्किंग, जो दो गायों दो मशीनों दो गाय एक साथ मिल्किंग कर लेगी और उससे काम हो जाएगा आपका।
जी। जी। तो इतनी व्यस्तता रहते हुए सर इतना बहुमूल्य समय हमारे लिए और हमारे पशुपालक भाइयों के लिए दिए, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद sir.
Thank you Arvind ji, thank you.